श्री गणेशाय नमः माता पिता चरण कमलेभ्यो नमः, परम गुरु देवेभ्यो नमः। प्रिय बंधुओं, माता अथवा माता के तुल्य जो स्त्रियाँ होती हैं, जैसे चाची, भाभी, पत्नी की माँ, सन्यासिनी, धाय, बहन और कन्या तो हमें कभी भी किसी भी प्रकार से इनका अपमान नहीं करना चाहिए। सदैव इनकी आज्ञा का पालन करना चाहिए, इनकी पूजन करना चाहिए। हमें ऐसे आचरण करना चाहिए कि ये प्रसन्न हो और मानसिक रूप से हमें आशीर्वाद देती रहें, क्योंकि हमारा जीवन बनाने और संवारने में इनका महत्वपूर्ण योगदान होता है। यदि आपने अभी तक हमारा चैनल लाइक, सब्सक्राइब नहीं किया हो तो तुरंत ही बेल आइकन दबाएँ, चैनल की सदस्यता लें ताकि आपको ऐसे और दूसरे ज्ञानवर्धक वीडियो प्राप्त हो सकें। तो बंधुओं, इनमें माँ का स्थान सर्वोच्च है। माँ त्याग, तपस्या, ममता और समर्पण की मूर्ति है। जब माँ ने हमें गर्भ में धारण किया तो कितने कष्ट उठाए, माँ कितनी कष्टित रही। गर्भ के समय के जो कष्ट होते हैं बंधुओं, उन्हें तो माँ ही अनुभव कर सकती है। जब हमारा जन्म हुआ उस समय भी माता जी ने नाना प्रकार के कष्ट उठाए। माता गीले में सो जाती थी, हमें सूखे में सुलाती थी। हम माता की गोदी में मल और मूत्र का त्याग कर देते थे, पर माँ कभी हमारे ऊपर नाराज नहीं हुई, बल्कि बड़ी खुश होती थी कि आज बच्चे ने मेरी गोदी में मल मूत्र का त्याग कर दिया। रात को जब बच्चा रोने लगता है तो माँ दौड़ी दौड़ी उसके पास में पहुँच जाती है। रात्रि रात्रि भर माँ जब बच्चे की थोड़ी भी तबीयत खराब होती है तो माँ रात रात भर जाग जाग करके और अपने बच्चे की देखभाल करती है। जब बच्चा बड़ा होता है तो कहीं कहीं के घर बड़ी तंगी का समय भी आ जाता है, खाने को भी नहीं हो, माँ दूसरे घर जा कर के मजदूरी करती है, चौका करती है, बर्तन करती है, दिन भर मेहनत करती है, कमा के लाती है और अपने बच्चों का पेट भरती है। बच्चा कहता है कि माँ तुमने भोजन कर लिया, तो माँ कह देती है, यदि घर में भोजन नहीं है तो माँ बच्चे को कह देती है, बेटा मुझे अभी भूख नहीं है, मैं बाद में खा लूँगी, अभी तू खा ले। या कह देती है कि आज मेरा व्रत है, मैं बाद में खा लूँगी। ऐसे नाना प्रकार के बहाने बना करके माँ घर के काम करती हुई थक करके आंचल में मुंह लपेट करके सो जाती है। उसका वह दुख ममता के उस अथाह सागर में, जिस प्रकार से कि जल का कोई बहुत बड़ा समुद्र भरा हो और उसमें हम एक कंकर डाल दें तो क्या होता है कि कंकर उसमें समा जाता है। इसी प्रकार से कितने भी दुख आ जाएं, कितनी भी परेशानी आ जाए, माँ उन दुखों से, उन परेशानियों से कभी घबराती नहीं है और सदैव ये मंगल कामना करती है भगवान से कि प्रभु मुझे परेशानी दे देना, मेरे बच्चे को कोई परेशानी मत देना। अरे माँ का सुख तो वो सुख है जिस सुख को प्राप्त करने के लिए तीनों लोकों के नाथ भगवान भी इस धराधाम के ऊपर आते हैं। भगवान बच्चा बन करके माँ की हाथ की मार खाते हैं, तो क्या माँ मारती है वास्तव में? नहीं, माँ तो माँ के पास में तो प्यार की छड़ी होती है। माँ कभी अपने बच्चे को दुख नहीं देना चाहती है, सदैव जो है उनकी रखवाली करती है, सदैव उनका चिंतन करती रहती है, सदैव उनके कल्याण की कामना करती है। ऐसी माँ जब बुढ़ापा आता है, शरीर शक्तिहीन हो जाता है, तब खटिया पकड़ लेती है। पुत्र, इस समय हमें बड़े सावधानी पूर्वक माँ से व्यवहार करना चाहिए। कहीं कहीं ऐसा भी होता है, कई लोग कटु वचन का प्रयोग कर देते हैं, नाती, पंती और बहुएँ बड़े कठोर वचनों का प्रयोग कर देते हैं, बिल्कुल नहीं करना चाहिए। पुत्र को एक विचार करना चाहिए कि इस माँ ने मेरे लिए कितनी तकलीफें उठाई। बहू को ये विचार करना चाहिए कि मेरे पति को पालने में, इस घर और गृहस्थी को बनाने में मेरी सासू माँ को कितनी परेशानी उठाना पड़ी है। मैं सभी बहुओं से निवेदन करता हूँ कि आपको भी एक दिन सास बनना है। ऐसा आचरण करें, अपनी माँ से, अपनी सास से ऐसा आशीर्वाद लें कि आपका और जो शेष जीवन है वो मंगलमय हो सके, सुखी हो सके। मैं सभी भाई बंधुओं से ये प्रार्थना करता हूँ कि कभी भी अपने बूढ़े माँ और बाप को कटु शब्द ना कहें, उनके प्रति ऐसे शब्दों का प्रयोग करें जिससे कि उन्हें आनंद प्राप्त हो सके। बनाया माँ और पिता के चरणों में साष्टांग दंडवत प्रणाम। आज के लिए बस इतना ही। शेष फिर कभी अगले भाग में नए विषय के साथ में प्रस्तुत, आपकी सेवा में प्रस्तुत होंगे। हमारे द्वारा प्रस्तुत यह जानकारी आपको कैसे लगी नीचे कमेंट्स बॉक्स में अवश्य लिखें। धन्यवाद। जय माता की, जय परशुराम जी की।